नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि पुराना जो voter id card है, जो एक सिंपल पेपर पर लैमिनेट होके मिलता है, उसकी जगह आप पीवीसी का कार्ड कैसे बनवा सकते हैं, अपने पुराने कार्ड को आप कैसे रिप्लेस कर सकते हैं नए pvc voteridcard में। वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए, पुराना वाला जो हमारा voter id card है वो ख़राब हो जाता है या उसमें वो खो जाता है या कोई भी ऐसी दिक्कत हो जाती है, तो उसका आप करेक्शन कैसे करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक लाइक के साथ। साथ साथ हमारे चैनल पर काफ़ी सारी वीडियोज़ आ चुकी हैं, आप इन वीडियोज़ को देख सकते हैं। साथ साथ मेरा दूसरा चैनल है टेक्निकल भटनागर, आप उसे भी यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, आपको सबसे पहले जाना होगा एक वेबसाइट पर, जिसका वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जिसका वेबसाइट का नाम है national voter service portal N V S P dot in. इस पर आप जाएंगे, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। पहली बार जब आप बनाएंगे तो यहाँ पर आपको रजिस्टर करना होगा और रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसेस है वो कोई ज़्यादा बड़ी प्रोसेस नहीं है। आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ डालना है और अगर के आपके पास E P I C number, जो कि आपका voter id card number है, अगर आपके पास है तो आपको वो भी यहाँ पर डाल देना है। इसके साथ साथ अपना ईमेल एड्रेस, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड यहाँ पर बना देना है। अब यहाँ पर जो पासवर्ड है उसमें ध्यान रखिएगा कि जो पासवर्ड आपका बनेगा उसमें एक कैपिटल लेटर में होगा, एक स्पेशल कैरेक्टर और एक नंबर आपको वहाँ पर कॉम्बिनेशन में बनाकर देना होगा। तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स इसमें नहीं आएंगी। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, साथ साथ इंस्टाग्राम पे भी मुझसे आप बात कर सकते हैं। अगर आपके पास E P I C number नहीं है तो आप अपने ज़िले के हिसाब से भी यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। अब वापस चलते हैं क्योंकि मेरा ऑलरेडी यहाँ पर अकाउंट क्रिएटेड है और मैं यहाँ पर इसको लॉगिन कर देता हूँ। हालांकि लॉगिन मैंने कर रखा है ऑलरेडी, देखिए मैंने यहाँ पर लॉगिन अपना किया हुआ है। तो आप जब लॉगिन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डॉक्यूमेंट जो है वो खुलकर आता है। यहाँ पर खुलने के बाद आपको यहाँ पर voter id पोर्टल पर क्लिक करना है, जो कि कुछ इस तरह से खुलकर आएगा। क्योंकि आ, वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने और टू द पॉइंट बने, इसलिए मैंने पहले से सारी चीज़ें करके रखी हुई हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर replacement of voter ID पे क्लिक करना है। जैसे ही आप रिप्लेसमेंट voter id पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऑलरेडी मेरा आ, जो नाम है यहाँ ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। मैंने अपना जो voter id card की डिटेल्स हैं वो मैंने यहाँ पर डाली हुई हैं। यहाँ पर आप लेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जैसे ही वो आपसे पूछेगा कि आपके पास voter id नंबर है या नहीं है, तो अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर येस करेंगे, अगर नहीं है तो इस पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड करेंगे।
प्रोसीड करने के बाद आप अपना नाम यहाँ पर लिख सकते हैं, आप पुरुष, महिला, अन्य और अपनी लोकेशन वगैरह यहाँ पर दे सकते हैं, आपकी जन्मतिथि, आपका जो भी है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आप देंगे। ये उस केस में करेंगे आप जब आपके पास ई पी I C number नहीं है, voter id number आपके पास यहाँ पर नहीं है। उसके बाद अगर आपके पास है तो आप search by voter ID number पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपकी जो voter id card number है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ध्यान रखेंगे जो आपका आईडी नंबर है वही आप इसमें डालेंगे और उसमें किसी तरीके की त्रुटि यहाँ पर आप नहीं करेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। आपका जो रिकॉर्ड है वो यहाँ पर फाइंड किया जाएगा और अगर आप का रिकॉर्ड यहाँ पे फाउंड हो जाता है तो आप आगे बढ़ सकते हैं, सर्च कर सकते हैं एंड एडवांस सर्च में भी जाकर आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। अब हम यहाँ से बैक जाते हैं, एक बार इसको बंद करते हैं, फिर से हम रिप्लेसमेंट में जाते हैं एंड इसको क्लोज़ करते हैं और इसको रेड स्टार्ट पे क्लिक करते हैं और थोड़ा सा टाइम ले रहा है ये। लेट स्टार्ट पे क्लिक करते हैं और yes I have this number, यहाँ पर हम अपना नंबर डाल देंगे दोबारा से, जो नंबर हमने अभी दोबारा डाला था इसको मैं आपसे हाइड कर दूंगा क्योंकि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। एंड फैच डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। फैच डिटेल्स पे we have found record and इसको हम प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आ जाता है continue for the replacement of the voter ID card. इस पर हम चेक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद ये आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, वो आपने यहाँ पर डाल देना है जिससे आपने इस ऐप पर रजिस्टर किया है। एंड यहाँ पर सेंड ओटीपी पे क्लिक आपने करना है, आपके पास एक ओटीपी आएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, क्योंकि आप लोग लाइक करने में और शेयर करने में बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं। हम लोग आपके लिए इतनी वीडियोस बनाते हैं। उसके बाद आपका जो भी ओटीपी आया है वो आपने यहाँ पर भर देना है, वेरीफाई पे क्लिक करना है। सक्सेसफुल हो गया है, आपको बैक पे आना है और यहाँ पर आपको रीज़न लिख देना है आ, कि क्या रीज़न की वजह से आप रिप्लेस चाह रहे हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मेरा voter id card ख़राब हो गया है, बस ये लिख दीजिए। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करिए। इसके बाद आपके पास तीन ऑप्शन आएंगे, इसमें आप V R C C S C से कलेक्ट करना चाहते हैं, घर पर बाई पोस्ट मंगाना चाहते हैं, या आप बी एल ओ से कलेक्ट कलेक्ट करना चाहते हैं। तो अगर आपके डाकघर है पास में या आपके यहाँ अच्छी सर्विस है पोस्टमैन की, तो आप बाई पोस्ट मंगा लीजिए, घर पे आ जाएगा। सेव एंड कंटिन्यू पे आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, आपका जो फॉर्म है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि आपकी विधानसभा कौन सी है, आपकी कितनी एज है, आपका सारा चीज़ें यहाँ पर आ जाएगी एंड आपने फिर उस पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म यहाँ पर सबमिट हो जाएगा।
एक बार थोड़ा टाइम ले रहा है ये। और सबमिट होने के बाद आपका फॉर्म कुछ इस तरह का दिखाई देगा और आपकी जो एप्लीकेशन है वो आपको सबमिट हो चुकी है और आपको सात से आठ दिन के अंदर आपका नया voter id card आपको आपके पोस्ट पर प्राप्त हो जाएगा। तो ये है एक छोटा सा प्रोसेस। मुझे लगता है कि अगर इसमें कहीं कोई दिक्कत है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।